हाय एवरीवन, आज बात करेंगे Caplin Point Laboratories की। ये एक फार्मास्यूटिकल कंपनी है और वैरायटी ऑफ प्रोडक्ट्स में ये डील करती है। स्क्रीन पे इनकी प्रोडक्ट लाइन आपको दिख ही रही होगी। ये कैप्सूल्स बनाते हैं, वैक्सीन बनाते हैं, इंजेक्शंस बनाते हैं, सॉफ्ट जेल बनाते हैं और भी काफी सारे प्रोडक्ट्स ये बनाते हैं फार्मास्यूटिकल स्पेस में। दो रीजन से इसमें बात करेंगे। नंबर वन, एक तो ये 40% लो पे ट्रेड कर रहा है अपने ऑल टाइम हाई से, और सेकंड इसमें 63% की डिलीवरी देखी गई है सिक्स्थ ऑफ मार्च को। अगर मैं आपको उसकी डिलीवरी के नंबर्स एनएसई की साइट पे दिखाऊं तो ये है वो नंबर्स, आप देख सकते हैं इसमें 63% की डिलीवरी हुई है, मतलब 63% काफी स्ट्रॉन्ग नंबर है। जितने भी स्टॉक ट्रेड हुए उसमें अगर इतने स्टॉक्स अगर डीमैट में डिलीवरी में जा रहे हैं तो उसका मतलब जो बायर्स हैं वो उसको लॉन्ग टर्म के लिए या ये शॉर्ट टर्म पर्पस के लिए भी इसको होल्ड करना चाहते हैं। तो ये दो रीजंस हैं और कंपनी के फंडामेंटल्स मुझे काफी स्ट्रांग लगे तो मुझे लगा मुझे आपके साथ शेयर करना चाहिए। आज जो हम डिस्कशन करेंगे उसमें मैं आपको बताऊंगा कि कंपनी का बिजनेस मॉडल क्या है, कंपनी किस किस स्पेस में डील करती है, कंपनी के ग्रोथ एस्पेक्ट्स क्या है, मैनेजमेंट का क्या कहना है इसके फ्यूचर को लेकर के, क्योंकि आज अगर हम इसको बाय करें तो क्या तीन साल बाद कंपनी उस लेवल से ग्रो कर पाएगी, बिजनेस की लॉन्जेविटी क्या है आज से तीन साल पांच साल के अंदर, क्या तब तक ये बिजनेस उस स्पीड से ग्रो करेगा, क्या बिजनेस के अंदर इतनी डेप्थ है, इतना स्ट्रॉन्ग बिजनेस है इनका कि हमें इसमें इन्वेस्ट करना चाहिए, और मैनेजमेंट का क्या विजन है, क्योंकि मैनेजमेंट ही है जो कंपनी को बढ़ाता है या फिर मैनेजमेंट की वजह से कंपनी गिर जाती है। ठीक है, अगर मैनेजमेंट स्ट्रांग है, मैनेजमेंट का विजन स्ट्रांग है तो ये कंपनी आगे कैसा परफॉर्म करेगी वो हम आगे थोड़ा डिस्कशन इसमें करेंगे। ठीक है, तो नेट नेट मैं आपको काफी सारी चीजें इसमें बताऊंगा, इसके टेक्निकल्स भी दिखाऊंगा, तो आप वीडियो को एंड तक देखिएगा। मैं आपको काफी वैल्यूएबल इंफॉर्मेशन इसके अंदर दूंगा इस प्रोडक्ट के बारे में, और सारी इंफॉर्मेशन जो भी होगी या तो वो एनएसई की वेबसाइट से ली जाएगी या क्रेडिबल वेबसाइट से ली जाएगी। कोई भी चीज ऐसी नहीं है जो मैं अपने मन से बना करके आपको बताऊंगा। तो एक फेयर डिसीजन लेने के लिए आप वीडियो को पूरा देखिए ताकि आपको क्लियर आइडिया हो कि आपको इसमें डिसीजन लेने में आपको ईजी हो, आपको इसमें इन्वेस्ट करना है तो क्यों करना है और नहीं करना है तो क्यों नहीं करना है। तो आगे बढ़ते हैं और ये कंपनी के कुछ की नंबर्स हैं जो इनके एनुअल जनरल मीटिंग में कंपनी ने बताए हैं। कंपनी के फोर थाउजेंड से ज्यादा प्रोडक्ट रजिस्ट्रेशन हैं अभी तक। ठीक है, जो प्रोडक्ट ये बनाते हैं उनके रजिस्ट्रेशन फोर थाउजेंड से ज्यादा है, सिक्स फिफ्टी से ज्यादा फॉर्मूलाज हैं इनके पास जो इनके रजिस्टर्ड हैं, थर्टी सिक्स प्लस से ज्यादा इनके पास में थेरेपेटिक सेक्शंस हैं, सेवन से ज्यादा इनके पास में आर एन डी फैसिलिटीज है इंडिया के अंदर रिसर्च एंड डेवलपमेंट की, ट्वेंटी थ्री कंट्रीज में इनका बिजनेस अभी रन करता है, थ्री फोर्टी से ज्यादा इनके पास साइंटिस्ट हैं अभी, और ट्वेंटी टू से ज्यादा नंबर्स इनके अभी जो हैं जो प्रोडक्ट्स इन्होंने रजिस्ट्रेशन के लिए डाले हुए हैं अप्रूवल के लिए आ, इंडिया में और बाकी कंट्रीज के अंदर वो ट्वेंटी टू हैं और इसमें से एटीन ऑलरेडी अप्रूव हो चुके हैं। सेवेंटी फाइव परसेंट बिजनेस कंपनी को जो है वो जेनरिक मेडिसिन से आता है, प्रोडक्ट से आता है, और ट्वेंटी फाइव परसेंट ब्रांडेड प्रोडक्ट से आता है इनके। सिक्सटी फाइव परसेंट डिस्ट्रीब्यूटर्स से बिजनेस आता है, इनको जो रेवेन्यू आता है, और ट्वेंटी परसेंट फार्मेसी के जरिए आता है और फिफ्टीन परसेंट टेंडर के जरिए आता है। और ये पूरा इनके जो प्रोडक्ट लाइन जो हमने अभी ऊपर देखी थी ये पूरी प्रोडक्ट लाइन है, और उसमें से कितना कितना बिजनेस कितने कितने यूनिट्स ये सेल करते हैं मार्केट में, ये उसके नंबर्स इन्होंने दिए हुए हैं, तो वो आप पॉज करके देख लीजिएगा। तो अब बात करते हैं इनके फाइनेंशियल्स की। ये Caplin Point की प्रॉफिट एंड लॉस स्टेटमेंट है। आप अगर जून ट्वेंटी ट्वेंटी वन में देखेंगे तो इनका जो रेवेन्यू था वो इक्यासी करोड़ था, और आगे बढ़ते बढ़ते आप देखेंगे सिग्निफिकेंटली इनका जो रेवेन्यू है वो हर साल के आगे आप देखेंगे तो ये फिफ्टी परसेंट से ज़्यादा यहाँ ग्रो कर रहा है। फोर्थ ईयर में ये ऑलमोस्ट डबल से ज़्यादा हो गया है। फिर अब यहाँ से आगे देखेंगे तो फिर ये डबल हो गया है। तो हर दो साल में इनका रेवेन्यू जो है वो डबल हो रहा है, ठीक है। और मेन चीज़ अगर आप इनके नेट प्रॉफिट पर नजर डालेंगे तो इनका जो नेट प्रॉफिट है, इनके मार्जिन काफ़ी स्ट्रॉन्ग है वैसे तो, ठीक है। शुरू में इनके मार्जिन कम थे, टेन परसेंट के आसपास थे, कंपनी ने फिर उसमें काफ़ी ज़्यादा इंप्रूवमेंट करी है और वो मार्जिन थर्टी सिक्स परसेंट तक ग्रो करे हैं और करंट में ट्वेंटी नाइन परसेंट का मार्जिन एवरेज इनका चल रहा है। और इनके जो नेट प्रॉफिट्स हैं उसी की वजह से इंप्रूव हुए हैं, मार्जिन और सेल्स दोनों ही इनकी इंप्रूव होती गई है। तो जो सिक्स करोड़ का जो ये रेवेन्यू नेट प्रॉफिट जो ये कर रहे थे वो आप देखेंगे कि एवरी ऑल्टरनेट ईयर में इन्होंने डबल से ज़्यादा किया है। फोर्टीन था, फिर फोर्टी वन कर दिया, ठीक है, फिर ये नाइन्टी सिक्स पे आ गए इंक्रीज करके, और फिर नाइन्टी सिक्स से ऑलमोस्ट इन्होंने डबल के आसपास आए वन सेवेंटी सेवन पे, और फिर इनकी ग्रोथ में थोड़ा सा पॉज आता है, थोड़ा सा थोड़ा सा स्लोनेस आती है और वन सेवेंटी सेवन से ये ग्रो कर रहे हैं, लेकिन अभी यहाँ पे टू फिफ्टी वन पे आ गए हैं और अब फिर इन्होंने ग्रो किया है ट्वेंटी फाइव परसेंट से, और आप देख सकते हैं ट्वेंटी परसेंट से ग्रो किया है और थ्री जीरो एट करोड़ पे हैं, और इस बार का जो ट्रेलिंग नंबर है वो थ्री फिफ्टी सेवन करोड़ का है। तो कंपनी ग्रो कर रही है, एवरेज अभी भी आप देखेंगे ट्वेंटी फाइव परसेंट के आसपास कंपनी ग्रो कर रही है। इनके प्रॉफिट जो नेट प्रॉफिट्स हैं, ठीक है, इनके मार्जिन जो हैं वो काफी स्ट्रांग है अभी भी। तो नेट नेट इनकी जो नेट प्रॉफिट्स हैं वो काफी स्ट्रांग है। और अगर आप इनके कंपाउंडिंग ग्रोथ देखेंगे तो स्टॉक सी ए जी आर जो रहा है फोर्टी एट परसेंट का रहा है, तीन साल का थर्टी परसेंट का, और अभी का माइनस में क्यों? क्योंकि स्टॉक अभी काफी अपने ऑल टाइम हाई से नीचे आ गया है, ठीक है। प्रॉफिट ग्रोथ अभी हमने डिस्कस करी, वो भी काफी मजबूत है। प्रॉफिट एंड लॉस इनका काफी स्ट्रांग है। और अब इनकी बैलेंस शीट भी देख लेते हैं। बैलेंस शीट अगर आप देखेंगे तो, तो अगर बैलेंस शीट में फोकस करें, कंपनी की जो share कैपिटल है वो पंद्रह करोड़ की है और जो इनके रिजर्व्स हैं वो भी काफी सिग्निफिकेंटली इंक्रीज करे हैं। देख, देख सकते हैं आप हंड्रेड टाइम से ज्यादा हो गए हैं दो हज़ार ग्यारह से लेके अभी तक दो हज़ार बाईस के अंदर आप देख सकते हैं। और अभी तो क्यू थ्री भी हो गया, क्यू फोर भी हो गया, तो नंबर्स यहाँ पे नहीं शो हो रहे हैं। बट बेसिकली अगर आप नेट नेट देखेंगे तो इनके रिजर्व्स काफ़ी सिग्निफिकेंटली मजबूत हैं। और सबसे स्ट्रॉन्ग चीज़ जो कंपनी की बैलेंस शीट में है वो है इनके बोरोइंग्स, वो बिल्कुल जीरो है। जो इनकी लॉन्ग टर्म की बोरोइंग्स आप देखेंगे दो करोड़ है, लेकिन ये भी जो आप देख रहे हैं दो करोड़, ये बेसिकली इनकी लीज लाइबिलिटी है, उसके अलावा इनके ऊपर कोई बोरोइंग्स नहीं है। तो नेट नेट इनकी बैलेंस शीट भी काफ़ी स्ट्रॉन्ग है, इनके पास में काफ़ी हेल्दी रिजर्व्स हैं और इनके जो बोरोइंग्स हैं वो बिल्कुल नेट नेट जीरो ही है। और अगर इनके कैश फ्लो स्टेटमेंट में आगे ध्यान दें तो आप देखेंगे कि इनका कैश फ्लो स्टेटमेंट भी काफ़ी स्ट्रॉन्ग है। हर साल इन्होंने काफ़ी अच्छे फंड्स इनके पास में रहे हैं कैश में। आप देखेंगे पिछले चार साल में ये कैश रिच कंपनी है, इन्होंने काफ़ी अच्छे कैश फ्लोज मेंटेन किए हैं, कैश पॉजिटिव रही है कंपनी। तो अगर आप इसमें शेयर होल्डिंग पैटर्न देखेंगे तो इनके जो शेयर होल्डर्स, जो प्रमोटर्स हैं, उनकी share होल्डिंग जो है वो लगभग सेम ही है। थोड़ा सा ये कभी-कभी बीच में सेल कर देते हैं, फिर वापस से ये बाय कर लेते हैं अपने स्टॉक्स को यहाँ पर। तो इनका जो शेयर होल्डिंग पैटर्न है वो ठीक है। और एफ I S में देखेंगे तो ज़्यादा प्रॉमिसिंग नंबर नहीं है।
एफ I अपनी पोजीशन नो डाउट अभी पिछले दो साल से वापस से बिल्ड कर रहा है। इन्होंने पहले काफ़ी अच्छा स्ट्रॉन्ग नंबर था इनके पास कोविड से पहले, उसके बाद इन्होंने अपना स्टेक सेल किया, वापस से अपनी पोजीशंस को अभी ये बिल्ड कर रहे हैं, ठीक है। और अभी 2.24% पे है, लास्ट दिसंबर तक इन्होंने थोड़ा इंक्रीज किया है। और डीआई का नंबर भी बहुत ज़्यादा नहीं है, 1.12% की ही होल्डिंग है डीआई के पास। नेट नेट में आपको ये बताऊंगा कि एफआईआई और डीआई की होल्डिंग जो है वो लगभग साढ़े तीन परसेंट के पास है। एक नॉर्मल ठीक ठाक नंबर है, बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग नंबर नहीं है ये। और शेयर होल्डिंग पैटर्न को देख के यही लगता है कि कन्विक्शन तो है एफआईआई डीआई की, और वो धीरे धीरे करके इसमें अपनी पोजीशन इसमें बिल्ड कर रहे हैं। सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ अगर आप फोकस करेंगे तो कंपनी की ये कॉन्फ्रेंस कॉल हुई है जिसमें कंपनी ने काफ़ी इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन शेयर करी है। ये इनके फाइनेंशियल नंबर्स हैं जो मैंने आपको ऑलरेडी दिखा दिए हैं, जिनके एबिटा मार्जिन हैं वो मजबूत हैं, इनके जो कैश रिजर्व्स हैं वो इंप्रूव हो रहे हैं। लेकिन जो फोकस करने वाली चीज़ वो ये है कि कंपनी जो है कैपिटल एक्सपेंडिचर कर रही है ऑन्कोलॉजी फैसिलिटी के अंदर और यूएस इंजेक्टेबल फैसिलिटी में, ठीक है। कंपनी काफ़ी बड़ा एक्सपेंशन कर रही है जो कि इनकी प्रोडक्शन को इंक्रीज करने में, एक्सपैंड करने में काफ़ी मदद करेगा। और कंपनी के जो यूएस का जो बिजनेस है 70% से ग्रो कर रहा है, जिसमें ये कह रहे हैं कि जिनकी caplin स्टेराइल्स हैं, इंजेक्टेबल्स हैं, वो 70% ईयर ऑन ईयर से ग्रो कर रहे हैं। इनके जो इन्होंने फोर बैचेस अभी कंप्लीट किए हैं कॉम्प्लेक्स इंजेक्टेबल्स के, जिसमें ऑप्थेल्मिक प्रोडक्ट्स हैं और जो ये यूएस मार्केट में फिल करेंगे 2023 के अंदर। कंपनी के लिक्विड एसेट्स जो हैं वो 1400 करोड़ पे हैं, वो हमने अभी देख ही लिए, 1600 करोड़ के आसपास हैं अभी इस क्वार्टर में। और कंपनी के जो कंटिन्यूसली जो कांस्टेंट ग्रोथ है कंपनी की लटैम मार्केट के अंदर, लटैम मार्केट मतलब लैटिन अमेरिका के अंदर इनकी ग्रोथ अच्छी हो रही है। और तो फ्यूचर रेडी होने के लिए कंपनी ने अपनी सॉफ्टजेल कैपेसिटी को ऑलमोस्ट कंपनी टू एक्स कर रही है और इंजेक्टेबल कैपेसिटी को भी कंपनी इंक्रीज कर रही है, जिससे इनके रेवेन्यूज और प्रॉफिटेबिलिटी में काफ़ी अच्छा एक अप अप ट्रेंड देखने को मिलेगा। कंपनी 50 प्लस एपीआई डेवलप कर रही है, जनरल कैटेगरी और ऑन्कोलॉजी में काफ़ी ज़्यादा रिसर्च एंड डेवलपमेंट कर रही है। और कंपनी का कहना है कि कंपनी न्यू न्यू लोकेशंस में ज्योग्राफीज कंट्रीज के अंदर एक्सपैंड कर रही है, जैसे Turkmenistan, Uzbekistan, Cambodia, Vietnam, Philippines में अपना बिजनेस को आगे लेकर के जा रही है। कंपनी का अगर आप प्रोजेक्ट अपडेट देखेंगे तो कंपनी का जो एपीआई का बिजनेस है रिफर्बिशमेंट का, वो नेक्स्ट सिक्स मंथ्स में हो जाएगा कंप्लीट। और चेन्नई में जो एक ऑन्कोलॉजी का प्लांट इनका बन रहा है वो क्यू थ्री ट्वेंटी फोर में कंप्लीट हो जाएगा, मतलब इस साल दिसंबर तक इनका जो प्लांट है वो रेडी हो जाएगा प्रोडक्शन के लिए। आगे भी कुछ पॉइंट्स कंपनी ने वही बताया कि कंपनी अभी एक्सपेंशन कर रही है और कंट्रीज के अंदर सॉफ्ट जेल की कैपेसिटी बढ़ा रही है अपनी, फेज टू में है कुछ कुछ प्रोडक्ट्स इनके जो बढ़ रहे हैं आगे डेवलपमेंट में। बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट कंपनी ने ये बताया कि कंपनी जितना भी कैपेक्स कर रही है वो सब इंटरनल अक्रूवल से कर रही है, अपने प्रॉफिट्स में से कुछ पैसा बचा रही है फिर उसको वो एक्सपेंड कर रही है, ना कि कोई लोन ले रही है। कंपनी डेट फ्री कंपनी है, बिना लोन लिए ये सारा का सारा कैपिटल एक्सपेंडिचर ये पूरा कर रहे हैं। और कंपनी ने नेट नेट यहाँ पे भी वही बताया कि अपने कैपिटल एक्सपेंडिचर ये इंक्रीज कर रहे हैं, यूएस में भी इनकी मार्केट अच्छा परफॉर्म कर रही है, ठीक है। ये काफी प्रोडक्ट के अप्रूवल्स इन्होंने डाले हुए हैं। कंपनी डिजिटलाइजेशन की तरफ जा रही है, सॉफ्टवेयर लगा रही है अपने बिजनेस के अंदर, जिससे इनका जो टाइम है और जो इनकी जो परफॉर्मेंस है वो और इम्प्रूव हो सके। ठीक है, company new new product launch कर रही है, क्यू वन ट्वेंटी फोर में तीन प्रोडक्ट लॉन्च करेगी ये। तो नेट नेट ये है कि कंपनी आगे जो इनका जो विजन है काफ़ी स्ट्रांग है, कंपनी क्लियरली डेट फ्री रहना चाहती है, कैपिटल एक्सपेंडिचर काफ़ी स्ट्रॉन्ग कर रही है और जितनी फार्मास्यूटिकल के, के जो इनके स्ट्रॉन्ग प्रोडक्ट्स हैं उस पर अपनी कैपेसिटी को एक्सपैंड कर रही है। और वही सारी चीज़ें कंपनी ने यहाँ पे भी बताई, आप इसको पॉज करके पढ़ सकते हैं। जो ऊपर मैंने आपको कॉन कॉल ने बताया वो इसी चीज़ की स्लाइड है यहाँ पर। अब बात करते हैं कंपनी के टेक्निकल्स कैसे हैं। तो ये Caplin पॉइंट का चार्ट है आपके सामने, ट्रेडिंग चार्ट। आप नोटिस करेंगे कि मैंने ये चैनल ड्रॉ किया है, जो प्राइस है वो लास्ट सितंबर से लेकर के अभी तक मार्च में भी इस चैनल के अंदर ही ट्रेड कर रहा था, साइडवेज ट्रेड कर रहा था। ठीक है, ये 680 से लेकर के 780 के आसपास के ये लेवल्स हैं और प्राइस इसके अंदर ही जिगजैग में आप देख रहे हैं मूव कर रहा है। तो बेसिकली ये साइडवेज मार्केट के अंदर जा रहा था, साइडवेज ट्रेड कर रहा था और अभी लास्ट पंद्रह दिन के अंदर प्राइस ने यहाँ से एक नीचे की तरफ डाउन ट्रेंड लिया और यहाँ से प्राइस नीचे ब्रेक होकर के आप देखेंगे कि इसने सपोर्ट लिया है 583 के लेवल्स पे। ठीक है, तो ये जो 583 का लेवल है बेसिकली यहाँ पे इसने सपोर्ट लिया और ये इसके 200 डे वीकली एवरेज का सपोर्ट है जहाँ पे इसने सपोर्ट लिया। वापस से प्राइस ऊपर आता है और आप देखेंगे 613 पे अभी ये ट्रेड कर रहा है। ठीक है, तो ये साइडवेज से निकल करके ऊपर की तरफ जा रहा है और अगर हम इसके बाकी के लेवल्स को अगर मैं आपको दिखाऊं तो अगर आप इसके बाकी के लेवल्स पे फोकस करेंगे तो आप देखेंगे कि ये जो प्राइस है ये साइडवेज से आने के बाद मैंने ये चार्ट में से वो हटा दिया है और आप देखेंगे ये इसकी 50 डे मूविंग एवरेज की लाइन है और ये 200 डे मूविंग एवरेज की लाइन है। तो प्राइस अगर यहाँ से ऊपर जाएगा तो आप देखेंगे कि ये पहले 640 के लेवल्स पे आएगा और अगर यहाँ से भी अगर इसने ऊपर की तरफ मूव किया तो ये फिर 720 के लेवल्स के आसपास आएगा। तो आप अगर एंट्री लेना चाहते हैं तो आप यहीं पर ही एंट्री ले सकते हैं क्योंकि प्राइस अभी भी काफी ज्यादा वीक है, बहुत ज्यादा मजबूत नहीं हुआ है। आप देखेंगे 30 पे ये अगर इसका ओवरसोल्ड जोन देखेंगे तो 40 के पास ही अभी आया है, ज्यादा मजबूत प्राइस अभी नहीं हुआ है। दूसरी चीज ये है इसके अंदर आप अगर नोटिस करेंगे ये अपने मूविंग एवरेज से काफी ज्यादा नीचे है और जो इसका जो नेक्स्ट जो एक आप देखेंगे जो रेजिस्टेंस लेवल है वो 632 के आसपास है। तो आप यहाँ पे स्टैगर्ड बाइंग कर सकते हैं और अगर प्राइस यहाँ से भी नीचे आया, फॉर एग्जांपल आप बोलोगे नहीं प्राइस इससे नीचे आ गया तो क्या होगा, तो प्राइस अगर इससे नीचे आएगा तो 583 का सपोर्ट तो इसका है ही और उससे भी नीचे अगर आएगा तो आप देखेंगे कि वो प्राइस जो है आप देख सकते हैं 525 से लेकर 550 के लेवल्स पे ये विक बनी हुई है। तो कहीं ना कहीं प्राइस आपको यहाँ देखने को मिलेगा। नेट नेट मैं आपको यही कहना चाहूंगा इसके टेक्निकल्स को देखते हुए कि आप इसमें पोजीशन स्टैगर्ड में बिल्ड कर सकते हैं, प्राइस ज्यादा मजबूत नहीं है अभी। तो नेट नेट कंक्लूजन यही है स्टॉक को लेकर के कि company long term view parts हैं, बेसिकली इनके जो प्रमोटर्स हैं वो क्लीन है और उनका जो एक विजन है कंपनी को लेकर काफी स्ट्रांग है। कंपनी के फंडामेंटल स्ट्रांग है, डेट फ्री कंपनी है, इनके पास कैश फ्लोज काफी अच्छे हैं, रिजर्व्स काफी अच्छे हैं, कंपनी की बॉटम लाइन और टॉप लाइन में कंटिन्यूसली ग्रोथ दिखने को मिल रही है। कंपनी काफी बड़ा एक कैपिटल एक्सपेंडिचर कर रही है और रिसर्च एंड डेवलपमेंट में काफी पैसा खर्च कर रही है।
न्यू प्रोडक्ट के अप्रूवल्स ले रही है, कुछ कुछ प्रोडक्ट्स इनके अंडर अप्रूवल भी चल रहे हैं अभी और ग्लोबली एक्सपैंड कर रही है, ठीक है। तो बिजनेस जो है काफ़ी मजबूत है, आ, मुझे काफ़ी सही लगा फंडामेंटली। अगर शॉर्ट टर्म में देखेंगे तो मतलब शॉर्ट टर्म में बेसिकली क्या है कि उसको कोई पेटेंट नहीं है। पेटेंट का मतलब ये होता है कि कोई ऐसी एज नहीं है कि जो प्रोडक्ट ये बना रहे हो कोई और नहीं बना सकता, ऐसी कोई रजिस्ट्रेशन इनके पास नहीं है। और बेसिकली फार्मा कंपनीज के अंदर जिस कंपनी पेटेंट होता है ना वो काफ़ी ज़्यादा मजबूत मानी जाती है और उसके पास में काफ़ी एज होती है अपने प्रोडक्ट को महंगा बेचने की, तो उनके मार्जिन काफ़ी स्ट्रांग होते हैं। मार्जिन इसके भी ऑलमोस्ट थर्टी फाइव परसेंट के आसपास हमने अभी देखे हैं। तो कंपनी ये भी मजबूत है, ऐसा नहीं है, और काफ़ी ज़्यादा ग्रो कर रही है। तो लॉन्ग टर्म पर्सपेक्टिव से आप इसको जरूर कंसिडर कर सकते हैं। uh, मेरी तरफ से किसी भी तरह की बाय एंड सेल की रिकमेंडेशन नहीं है। ये वीडियो में जितनी भी बातें मैंने आपको बताई हैं कंपनी के फंडामेंटल्स और कंपनी के प्रोडक्ट्स और कंपनी की जो भी ये ग्रोथ कर रहे हैं, वो मैंने आपके एजुकेशनल पर्पस के लिए वीडियो बनाया ताकि आपको एक आउटलुक मिल सके कंपनी के बारे में। किसी भी तरह की बाय एंड सेल करने के पहले आप अपने एडवाइजर से ज़रूर कंसल्ट कर लें, एक बार अपनी रिसर्च ज़रूर कर लें और उसके बाद ही कोई डिसीजन लें। तो इस वीडियो के लिए इतना ही। अगर आपको वीडियो में वैल्यूएबल इन्फॉर्मेशन मिली हो तो प्लीज़ इस वीडियो को ज़रूर लाइक करें और चैनल को मेरे सब्सक्राइब करें ताकि मैं वीडियो आगे भी और जो Videos बनाऊँ इस तरीके की जो एनालिसिस Videos मैं बनाता हूँ वो Videos आप तक पहुंचे। कोई वीडियो अगर आप, आप भी चाहते हैं किसी स्पेसिफिक स्टॉक के ऊपर मैं बनाऊं तो आप कमेंट करके ज़रूर बताएं, मैं उस पर ज़रूर वीडियो बनाऊंगा आने वाले दिनों में। Thanks for watching.